नमस्कार दोस्तों, आप सबका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं अस्थमा के बारे में। अस्थमा क्या होता है और क्या होम्योपैथी की सहायता से जो आप इन्हेलर ले रहे हैं वो उसकी आदत आपको छोड़ी जा सकती है और अस्थमा को कैसे रूट cure किया जा सकता है उसके बारे में आज डिस्कस करेंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, लास्ट तक वीडियो ज़रूर देखिएगा। वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ इसको लाइक करना ना भूलें, इंस्टाग्राम और फेसबुक पर फॉलो करना ना भूलें। साथ ही यदि आपको किसी भी प्रकार की कोई परेशानी है तो आप आपके नियरेस्ट होम्योपैथिक डॉक्टर के पास जाएं और उनसे अपनी प्रॉपर ट्रीटमेंट करवाएं, और आप चाहते हैं तो आप हमसे भी कंसल्टेशन ले सकते हैं। आइए दोस्तों अस्थमा के बारे में जानते हैं। अस्थमा क्या होता है? अस्थमा जिसको हम hindi में दमा भी बोल देते हैं, ये एक प्रकार का रेस्पिरेटरी डिजीज़ है, है ना। इसमें क्या होता है, आपको सांस लेने में दिक्कत होती है, आपकी जो श्वास नली है उसमें सूजन आ जाती है। अब अस्थमा जो है दोस्तों दो टाइप्स का होता है मेनली। एक वह अस्थमा जो एलर्जी के कारण होता है, दूसरा नॉन एलर्जिक अस्थमा होता है। एलर्जिक अस्थमा मतलब ऐसे लोग जिनको एलर्जी है और एलर्जी के कारण उसको सांस लेने में दिक्कत होने लग जाती है, चाहे डस्ट से एलर्जी हो, पोलन से एलर्जी हो, धूल से एलर्जी, धुएं से एलर्जी या किसी स्पेसिफिक चीज़ से एलर्जी हो सकती है, उस कारण से आपको अस्थमा हो सकता है। और दूसरा कारण होता है दोस्तों non allergic asthma. Non allergic asthma में क्या होता है, जैसे स्मोकर्स है, है ना, बहुत ज़्यादा आप धूम्रपान कर रहे हैं उस कारण से आपको एलर्जी हो गई, तो ये जो अस्थमा होता है वो नॉन एलर्जिक अस्थमा में आता है। दोस्तों यदि होम्योपैथिक ट्रीटमेंट की बात करें तो होम्योपैथी में एज पर सिम्टम यदि आप लेते हैं, यदि आपके सिम्टम के अकॉर्डिंग आप दवाई लेते हैं तो कॉन्स्टिट्यूशनल दवाई से आप रूट cure आपके अस्थमा को कर सकते हैं। कुछ होम्योपैथिक दवाइयाँ आपको बताने वाला हूँ दोस्तों, आपको सिम्टम मिलते हैं तो आप उन दवाइयों का सेवन कर सकते हैं। साथ में कुछ ऐसी दवाई आपको लास्ट में बताऊंगा जो आपको लेना ही है, सारे केस में आपको अच्छे से रिजल्ट देगी। पहली दोस्तों दवाई आती है वह है नेट्रम सल्फ दवाई। नेट्रम सल्फ बच्चों में यदि अस्थमा हो रहा है तो उनके लिए बहुत अच्छी दवाई है। साथ में बड़ों को भी यदि अस्थमा हो रहा है और अस्थमा वेट वेदर में ज़्यादा बढ़ता है, है ना, मतलब ठंडी जो चीज़ें होती है जैसे बरसात की समय होता है, उस समय में यदि आपका अस्थमा बहुत ज़्यादा होता है तो आपके लिए नेट्रम सल्फ दवाई बहुत अच्छा काम करेगी। नेट्रम सल्फ को यदि आप बच्चों को दे रहे हैं तो 30 पोटेंसी में दिन में 2 बार दें और बड़े लोगों को दे रहे हैं तो 200 पोटेंसी में दिन में 2 बार देंगे तो बहुत अच्छे रिजल्ट आपको मिलेंगे। दूसरी दोस्तों दवाई आती है वह है आर्सेनिक एल्बम 30। आर्सेनिक एल्बम बहुत अच्छी दवाई है दोस्तों यदि आपको अस्थमा हो रहा है और आपका अस्थमा रात के समय बढ़ता है, स्पेशली रात के 2 बजे आपका जो अस्थमा है बहुत ज़्यादा होता है, सांस लेने में इतनी ज़्यादा तकलीफ होती है रात को कि आपको उठ करके बैठना पड़ता है, इतनी ज़्यादा यदि आपको दिक्कत हो रही है और साथ में यदि आपको स्किन डिजीज़ भी है तो इस कंडीशन में आपको आर्सेनिक एल्बम 30 बहुत अच्छे से बहुत अच्छे रिजल्ट देगी दोस्तों। अब यदि हम आगे दोस्तों बात करें तो इसकी एक और प्रोमिनेंट दवाई आती है जो है स्पॉन्जिया।
स्पॉन्जिया भी बहुत अच्छी दवाई है dry cough वाली। यदि आपको asthma है तो आपको cough नहीं निकल रहा है, ड्राई है एकदम, आपका मुंह से लेकर के फेफड़ों तक पूरा ड्राई हो चुका है और आपको dry cough होती है, उस कारण से आपको asthma हो गया है, तो आप स्पॉन्जिया भी यूज़ कर सकते हैं। स्पॉन्जिया को आपको 30 पोटेंसी में लेना है, बहुत अच्छे रिजल्ट इसके भी देखने को मिल सकते हैं दोस्तों। अगली दवाई दोस्तों आती है इपिकॉक। इपिकॉक भी बहुत शानदार दवाई है। यदि आप इसको यूज़ करते हैं बच्चों में, बच्चों के केसेस में बहुत अच्छी दवाई है। और साथ में ऐसे बड़े लोग जिनको asthma होता है, फिर खांसी आती है और खांसी के बाद में उनको इतनी तेज़ खांसी आती है कि उनको वॉमिटिंग हो जाती है, तो इस कंडीशन में आप इपिकॉक का भी यूज़ कर सकते हैं। इपिकॉक को 30 पोटेंसी में दिन में 3 बार आप लेंगे तो बहुत अच्छे, बहुत शानदार रिजल्ट आपको देखने को मिल सकते हैं दोस्तों। यदि हम बात करें आपका जो asthma है वह यदि केवल और केवल बरसात के समय में ज़्यादा होता हो, केवल बरसात में आपका asthma बढ़ता है, बाकी पूरे साल आप अच्छे से रहते हैं, तो आपके लिए ड्रग ऑफ चॉइस जो है Dulcamara है। Dulcamara को 200 पोटेंसी में यदि आप दिन में 2 बार लेते हैं तो बहुत अच्छे और बहुत शानदार रिजल्ट आपको देखने को मिल सकते हैं दोस्तों। दोस्तों यूँ तो कई सारी दवाइयाँ हैं जो आप आपके सिम्टम के अकॉर्डिंग लेते हैं तो आपको बहुत अच्छे और बहुत शानदार रिजल्ट मिलेंगे। मैं आपको कुछ दवाइयाँ बताने वाला हूँ जिसको आपको सेवन करना ही है। सबसे पहले Blatta mother tincture आपको लेकर के आना है, Blatta mother tincture को यूज़ करना है। सेकेंड Aspidosperma mother tincture को यूज़ करना है। दोनों ही मदर टिंचर बहुत ही अच्छे और बहुत इफेक्टिव मदर टिंचर है। दोनों को आपको 10-10 बूंद आधे कप पानी में डाल करके और दिन में 3 से 4 बार लेना है। ऐसे आप लेते हैं तो बहुत अच्छे और बहुत शानदार रिजल्ट आपको मिल सकते हैं। दोस्तों asthma पे और कई सारे वीडियो हम बनाने की कोशिश करेंगे, जो दूसरे वीडियोस में हम लोग अगले सिम्टम के बारे में डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा हो। यदि अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। आपको किसी भी प्रकार की कोई परेशानी है, आप हमसे ट्रीटमेंट लेना चाहते हैं तो आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सअप नंबर है 7880075175। इंस्टाग्राम और फेसबुक पर फॉलो करना ना भूलें दोस्तों। मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।